नमस्कार मित्रों 31 अगस्त 2022 को गणेश चतुर्थी का त्यौहार है। गणेश जी की 11 दिन तक पूजा की जाती है। कई लोग डेढ़ दिन के लिए, ढाई दिन के लिए, कोई तीन दिन के लिए, सात, ग्यारह दिन के लिए गणेश जी को अपने घर में स्थापित करते हैं, पूजा करते हैं और कथाएँ सुनते हैं। तो गणेश जी की कथा गणेश चतुर्थी से 11 दिन लगातार सुनना बहुत ही शुभ होता है। गणेश जी की अनगिनत कथाएँ हैं। गणेश जी के जन्म से जुड़ी कथा सबसे ज़्यादा प्रचलित है और उन्हीं में से एक कहानी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो आप गणेश चतुर्थी वाले दिन लगातार 11 दिन तक इस कहानी को सुने तो आपको गणेश जी की पूरी कृपा प्राप्त होती है। गणेश चतुर्थी की प्रसिद्ध पौराणिक कहानी इस प्रकार है। गणेश जी के जन्म से जुड़ी ये कथा सबसे ज़्यादा प्रचलित है। इस कथा के अनुसार एक बार भगवान शिव माता पार्वती नर्मदा नदी के तट पर बैठे थे। तभी माता पार्वती ने समय बिताने के लिए शिवजी जी से चौपड़ खेलने की बात कही। शिवजी जी मान गए, लेकिन समस्या यह थी कि खेल का हार जीत का फैसला कौन करेगा। इस समस्या के समाधान के लिए भगवान शिव ने कुछ तिनकों को इकट्ठा किया और एक पुतला बनाया और उसमें प्राण फूंक दिए। इसके बाद पुतला बालक का रूप बन गया। शिवजी जी ने बालक से कहा, हम चौपड़ खेलना चाहते हैं। समस्या यह है कि हमारी हार जीत का फैसला करने वाला यहाँ कोई नहीं है, इसीलिए तुम्हें बनाया गया है। हम दोनों में से कौन जीतेगा, कौन हारेगा, यही फैसला तुम्हें करना है। इसके बाद माता पार्वती और भगवान शिव चौपड़ का खेल खेलने लगे। संयोग से तीन बार माता पार्वती जीत गई। खेल समाप्त होने पर भगवान शिव ने बालक से हार जीत का फैसला सुनाने के लिए कहा। बालक ने भगवान शिव को विजयी बताया। यह सुनकर माता पार्वती को बहुत ही क्रोध आया। क्रोध में आकर उन्होंने बालक को लंगड़ा होने और कीचड़ में पड़े रहने का शाप दे दिया। माता पार्वती के क्रोध से पुतला भयभीत हो गया। उसने अपनी गलती के लिए माता से क्षमा मांगी। बालक ने कहा, माँ, मैं अज्ञानी हूँ, मुझसे भूल हो गई है, मैंने ऐसा जानबूझकर नहीं किया है। बालक की बातें सुनकर माता पार्वती भावुक हो गई। उन्होंने बालक को शाप से निजात पाने का उपाय बताया। उन्होंने कहा, गणेश पूजन के लिए ना कन्या यहाँ आएंगी, उनके कहे अनुसार तुम भी गणेश जी का पूजन करना। ऐसा करने से तुम्हारे सभी कष्ट दूर हो जाएंगे और क्षमा प्राप्त होगी। यह कहकर माँ पार्वती भगवान शिव कैलाश पर्वत पर चले गए।
एक वर्ष के बाद नाग कन्याएँ आई। बालक ने नाग कन्याओं से भगवान गणेश जी के व्रत की विधि पूछी। उसके बाद बालक ने 21 दिन तक गणेश जी का व्रत व पूजन किया। बालक की भक्ति भाव से गणेश जी प्रसन्न हुए। बालक को साक्षात दर्शन दिए। गणेश जी ने बालक को मनोवांछित फल मांगने को कहा। बालक ने कहा, विनायक जी, मुझे इतनी शक्ति दीजिए कि मैं अपने पैरों से चलकर कैलाश पर्वत पहुँच सकूँ। गणेश जी ने बालक को ऐसा ही वरदान किया। बालक कैलाश पर्वत पहुँच बालक कैलाश पर्वत पर पहुँचा। शिवजी जी ने उससे पूछा, तुम यहाँ कैसे पहुँचे? इसके बाद बालक ने भगवान शिव को पूरी कथा सुनाई। बालक ने कहा, माता पार्वती जी के बताए अनुसार मैंने गणेश जी का व्रत व पूजन किया। इससे मुझे यह वरदान मिला। चौपड़ खेलने वाले दिन माँ पार्वती जी भोलेनाथ जी से नाराज़ हो गई थी। ऐसे में भगवान शिव ने भी माता पार्वती जी को मनाने के लिए बालक के कहे अनुसार 21 दिन तक गणेश जी का व्रत व पूजन किया। व्रत के प्रभाव से माता पार्वती के मन में भगवान शिव के लिए नाराज़गी दूर हो गई और माता पार्वती प्रसन्न होकर कैलाश पर्वत पर लौट आई। सभी कष्टों के निवारण और मनोकामना पूर्ति के लिए विघ्नहर्ता गणेश जी की यह कथा अत्यंत फलदायी मानी जाती है। गणेश चतुर्थी पर व्रत रखने और विधिवत पूजा अर्चना करने से भक्तों पर भगवान गणेश जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है और इस कथा को सुनने और सुनाने से पूजा पाठ जितना ही फल मिलता है, व्रत जितना ही लाभ मिलता है। मित्रों, यदि आपको भी गणेश चतुर्थी की यह गणेश जी की कथा अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय गणेश जी महाराज अवश्य लिखें।